आज मैं Cellulose Acetate Rayon के बारे में चर्चा कर रही हूँ। पहले वाली वीडियो में मैंने आपको रीजनरेटेड पुनर्निर्मित सेलुलोज रेयन के बारे में चर्चा किया था, जिसको तीनों प्रकार मैंने बताया था। नाइट्रोसेलुलोज विधि द्वारा कैसे रेयन तैयार करते हैं, क्यूप्रामोनियम विधि द्वारा किस प्रकार से रेयन तैयार किया जाता है और विस्कोस विधि द्वारा कैसे रेयन को तैयार करते हैं। आज मैं Cellulose Acetate Rayon कहेंगे या इसको एसीटेट सेलुलोज रेयन कह सकते हो, दोनों एक ही चीज़ है। कई बार प्रश्न घुमा के आते हैं, एसीटेट सेलुलोज रेयन क्या है और इसका निर्माण प्रक्रिया क्या है। कई बार प्रश्न ऐसे आएंगे, Cellulose Acetate Rayon क्या है और इसको कैसे तैयार किया जाता है। कई बार ऐसा भी प्रश्न आएगा, कृत्रिम रेशम किसको कहते हैं, एसीटेट सेलुलोज विधि द्वारा आप रेयन तैयार करने की तरीके बताएं। तो तीनों चीज़ें जो मैंने अभी आपको बताया वो एक ही चीज़ है, प्रश्न को घुमा फिरा करके आता है, ठीक है। तो आज हम एसीटेट सेलुलोज रेयन के बारे में चर्चा करेंगे। एसीटेट सेलुलोज विधि से सफलतापूर्वक रेयन तैयार करने का जो श्रेय है वो अंग्रेजी वैज्ञानिक हेनरी और ड्रेफस को जाता है। इन्होंने सन 1914 में सर्वप्रथम एसीटेट सेलुलोज विधि से रेयन को तैयार किया और इसके पहले सन उन्नीस सौ अठारह सौ उनहत्तर में अंग्रेजी वैज्ञानिक मॉडिन और शुटजेनबर्ग ने सेलुलोज एसीटेट विधि से रेयन निर्माण करने का प्रयास किया था। तो देखिए, हेनरी और ड्रेफस ने जिस विधि से रेयन का निर्माण किया वह पुनर्निर्मित सेलुलोज नहीं था, बल्कि सेलुलोज एसिटिक अम्ल और सेलुलोज एसीटेट का मिश्रण था। इसलिए पुनर्निर्मित रेयन एवं Cellulose Acetate Rayon के गुण और रा-, रासायनिक स्वभाव में भी काफ़ी अंतर होता है। अब आप ये देखिएगा कि सेलुलोज एसीटेट विधि में किस तरह से हम रेयन को तैयार करते हैं। तो इसके लिए पहले क्या करते हैं कि सेलुलोज एसीटेट विधि से रेयन तैयार करने के लिए या तो कपास के लिंटर्स लेते हैं। लिंटर समझते हो, कपास के जो छोटे छोटे बिल्कुल बिल्कुल रेशा होता है उसको लिंटर्स बोलते हैं, ठीक। और लकड़ी की लुगदी पल्प जो बीच वाला हिस्सा होता है उसको लेते हैं और इन दोनों को एसिटिक एसिड से प्रतिक्रिया कराते हैं। इसके बाद इसमें एसिटिक एनहाइड्राइड मिलाते हैं, जिसमें सेलुलोज एसीटेट का घोल तैयार हो जाता है। और जब सेलुलोज एसीटेट का घोल तैयार हो जाता है तो इस घोल को ठंडे पानी में डाल देते हैं, जिसके फलस्वरूप सेलुलोज एसीटेट का सफ़ेद फ्लैक मिलता है। फ्लैक मतलब आपको केक तरह का समझिए, फ्लैक्स मिल जाता है, चपटा केक जैसा चीज़ मिल जाता है। और इसको, इस फ्लैक्स को धोकर सुखा लेते हैं। इसके बाद इस, इस सूखे फ्लैक को एसीटोन में घोलकर छान लेते हैं, जिसके कारण जितनी भी जो अशुद्धियाँ होती हैं बाहर निकल जाती हैं और गाढ़ा घोल कोलॉइडल सॉल्यूशन तैयार हो जाता है। इस गाढ़े घोल को नियंत्रित ताप एवं दबाव पर स्पिनरेट के बारीक व्यास के छिद्रों से होकर हम निकालते हैं। साथ ही कमरे में भाप प्रवाहित भी किया जाता है, जिसके कारण एसीटोन उड़ जाता है और रेयोन का बारीक रेशा तैयार हो जाता है। और जब रेयोन का राशि जो रेशा है तैयार हो गया तो उसको आप तरकू पर धागा लपेट लेते हैं और फिर आप जितने बड़े साइज़ में चाहें, जिस छिद्र का चाहें, जितनी महीन चाहें, जितनी चमकदार चाहें, उतना आपका धागा ये तैयार होता है। तो इसको हम एक बार जानने के लिए सबसे पहले देखिए क्या करते हैं। कपास का लिंटर्स लिए या लकड़ी या बांस की लुगदी, कोई सा भी ले सकते हो। कपास का लिंटर्स या बांस की लुगदी या लकड़ी की लुगदी, इसको हम एसिटिक अम्ल में घोलते हैं और इसके लिए एक निश्चित समय और नियंत्रित ताप दिया जाता है, जिसके कारण कपास के लिंटर्स की लुगदी बन जाती है और ये लुगदी चूँकि एसिटिक अम्ल है तो अम्लीय लुगदी कहलाती है। इस अम्लीय लुगदी को एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ मिलाते हैं और घोलते हैं तो सेलुलोज एसीटेट का घोल तैयार हो जाता है। अब इस सेलुलोज एसीटेट को ठंडा पानी से घोलते हैं, मिलाते हैं इसमें ठंडा पानी, तो सेलुलोज का सफ़ेद फ्लैग तैयार हो जाता है। और ये सेलुलोज का सफ़ेद फ्लैग में जब एसीटोन आप डालते हो तो फ्लैग का रंगहीन का गाढ़ा घोल तैयार हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, कोलोइडल सॉल्यूशन। इस फ्लैग का रंगहीन गाढ़ा घोल स्पिनरेट से होकर के जब गुजारते हो और एक नियंत्रित ताप और भाप प्रवाहित करते हैं तो रेयोन का रेशा तैयार हो जाता है। और रेयोन का रेशा जब तैयार होता है तो जिसमें आपने एसीटोन डाला था वह एसीटोन भाप बन करके हवा में उड़ जाता है। ठीक है, तो अब ये देखिएगा, ये मैंने जो आपको तीनों विधि बताई है ना, विस्कोस विधि, क्यूप्रमोनियम विधि द्वारा रेस रेयन तैयार करना, सेलुलोज एसीटेट विधि द्वारा रेयन तैयार करना और नाइट्रोसेलुलोज विधि द्वारा रेयन तैयार करना। तो रेयन रेशों की तैयारी तीनों के लिए, चाहे आप किसी भी विधि से रेशम को तैयार करना चाहते हैं तो उनके लिए जो तैयारी की जाती है उस पर हमें ध्यान दिया जाना ज़रूरी है। उसके लिए निम्न प्रक्रियाएं अपनानी पड़ती है। पहला प्रक्रिया क्या है, चमक कम करना। नेचुरली जब रेयन का रेशा चाहे किसी भी विधि से आप बनाएं, वह अधिक चमकीली और भड़कीली होती है। वैसा रेशा पहन करके आप ज़्यादा समय तक नहीं रह सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा चमकीला जो वस्त्र है वो आंखों को चुभता है, ना तो पहनने वाले को अच्छा लगता है और न देखने वाले को अच्छा लगता है। इसलिए इसकी चमक को कम करने के लिए हम उसमें टिटेनियम डाइऑक्साइड, तेल, मोम, पैराफिन कुछ भी चीज़ डाल देते हैं, जिससे कि, और कब डालते हैं, जब इसका गाढ़ा कोलॉइडल सॉल्यूशन तैयार हो जाता है उसमें डालते हैं। जब रेस, रेयन का रेशा मतलब कि तैयार होने के लिए रहता है उस समय इसमें डालते हैं। मगर यह कार्य भी अत्यंत कुशल व्यक्तियों और वैज्ञानिकों द्वारा ही संपन्न किया जाता है, क्योंकि उनकी आँखें, अनुभवी आँखें और जो उनकी कुशल अंगुलियाँ हैं, ये पहचान लेती हैं कि कितना मात्रा में टिटेनियम डाइऑक्साइड डालना है, तेल डालना है, मोम डालना है या पैराफिन डालना है, और कितनी मात्रा में डालना है, कब डालना है, और वे उस काम को कर लेते हैं जिससे कि उसकी चमक को आप कम कर सकते हैं। दूसरा है कताई। रेशम की जो आपके रेयन का रेशा है वह उसकी मोटाई और उसका ऐंठन स्पिनरेट के छिद्रों के व्यास पर निर्भर करता है। जैसे अब चलनी है, देखो आप गेहूँ छानते हो या आटा छानते हो या सूजी छानते हो या मैदा छानते हो या दाल छानते हो, तो सबकी अलग अलग मोटाई के छेद होते हैं। इसी प्रकार से आप जिस प्रकार के मोटाई के छेद से आप करना चाहते हो तो वैसा ही आप इसमें कताई के लिए स्पिनरेट आप चूज करते हो। मोटा रेशम रेशा अगर चाहिए तो मोटे छेद वाले से निकालोगे, महीन रेशा चाहिए तो महीन स्पिनरेट के छिद्र से निकालोगे। और रेशम रेशम नहीं, रेयन की जो लंबाई होती है रेशा की, वह आप जितना चाहो <coughs> उतना लंबा आप रख सकते हैं, क्योंकि मैनमेड है। रेशम का रेशा आप जानते हो हज़ार मीटर तक, पाँच सौ मीटर तक, हज़ार फीट तक, दो सौ फीट तक डिपेंड करता है कि कोकुन कितना बड़ा है और उसकी क्या साइज है। इसी प्रकार से जो कपास का रेशा है उसको तीन इंच, साढ़े तीन इंच, आधा इंच, दो इंच, ये डिपेंड करता है कि कॉटन के पॉट्स में रेशे किस प्रकार के हैं। इसी प्रकार का उनका रेशा जो है तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, दस इंच तक हो सकता है। इसलिए लेकिन चूँकि आप मैनमेड रेशम तैयार कर रहे हैं रेशा, तो इसकी जो कताई होती है, तो कताई के लिए आप रेशम की, रेयन की जो रेशम की जो आपकी एक रेशा होता है उसकी एक लिमिटेड लंबाई होती है, वो कोकुन के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जो मैनमेड रेशा है, चाहे वो रेयन हो, नायलॉन हो, डेक्रोन हो, पॉलिस्टर हो, कोई भी हो, उनकी जो लंबाई है आप मन मनवांछित तरीके से रख सकते हैं, जितना चाहे उतना लंबा आप रख सकते हो। इसलिए रेयन वस्त्र निर्माण हेतु वांछित मोटाई, आकार, प्रकार और लंबाई के धागे व्यक्ति जैसा चाहे वैसा प्राप्त कर सकता है। अगर पतला प्राप्त करना चाहता है कि महीन धागा हो, स्पिनरेट का महीन छिद्र लीजिए। अगर आपको लंबा धागा प्राप्त करना हो तो कोलॉइडल सॉल्यूशन आपका ज़्यादा मात्रा में रखो और उसको स्पिनरेट के छिद्रों से निकालो। और फिर इसके बाद जब रेशा आपका तैयार हो गया तो आप उससे आप बट करके आप कई प्रकार के रेशे तैयार धागे तैयार करते हैं, जैसे इकहरा धागा, दोहरा धागा, बहु रेशीय धागा, कता हुआ धागा और इसके बाद परिष्कृति और परिसज्जाएँ करनी पड़ती हैं। तो इकहरा धागा किसको कहेंगे? तो जिस प्रकार का आपको परिधान बनाना है उसके अनुरूप कुछ धागे इकहरे रूप में प्रयोग में लाए जाते हैं और कुछ को बट करके मजबूत बनाया जाता है और उनमें ताम तनाव सामर्थ्य बढ़ाने हेतु स्पिनरेट के छिद्रों पर ताप और दाब का नियंत्रण रखते हैं और इसी समय उसमें जितना ऐठन देना चाहिए उतना ऐठन दे दिया जाता है। इकहरा धागा इतना मजबूत बनाया जाता है कि ये बुनाई के दौरान पड़ने वाले दबाव, झटके एवं खींचातानी को सहन कर सके। इन्हें पकड़ना और संभालना भी आसान होता है। प्रायः इकहरे धागे से हौजरी के वस्त्र बनाए जाते हैं। दूसरा होता है बहुरेशीय धागा। बहुरेशीय धागा मतलब बहु मीन्स मेनी। जब दो या दो से अधिक रेशों को मिला करके ऐठन दे करके धागा तैयार करते हैं तो उसको हम बहुरेशीय धागा कर कहते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक रेशीय धागा को जो रेशा है उसको रीलों पर चढ़ा करके ऐठन दे करके द्विरेशीय धागा तैयार करते हैं और फिर द्विरेशीय धागों को अलग अलग दो रीलों पर चढ़ाकर चार रेशीय धागा प्राप्त करते हैं। और इसी प्रकार से आपको जितना धागा, मोटा धागा तैयार करना है, अगर आठ रेशीय धागा तैयार करना है तो अलग अलग दो रीलों पर चढ़ा करके फिर आठ रेशीय धागा तैयार करते हैं। तो जिस प्रकार की जितना वांछित मोटाई को आप धागा प्राप्त करना चाहते हैं उतना वांछित मोटाई के प्राप्त कर सकते हैं। जैसे एक रेशा एक रील पर है, दूसरा रेशा दूसरे रील पर है तो दो रेशीय धागा बनेगा। अगर दो रेशा एक रील पर है, दूसरा दो रेशा दूसरे रील पर है, चार रेशीय धागा बनेगा। चार रेशा एक रील पर है, दूसरा रील पर चार रेशा है, आठ रेशीय धागा बने, मतलब दुगना बन रहा है। आप देख लीजिए, आठ रेशा अगर एक रील पर है, दूसरा आठ रेशा दूसरे रील पर है तो सोलह रेशीय धागा बनता है। और इसी प्रकार से आप जितना चाहो उतना इसी क्रम में आप मोटाई प्राप्त कर सकते हैं, धागा बना सकते हैं। इसके बाद आता है स्पन यार्न, कता हुआ धागा इसको कहते हैं। वस्त्र निर्माण प्रक्रिया में कई धागे टूट फूट जाते हैं अथवा रेशे प्राकृतिक रूप से ही नन्हे नन्हे होते हैं। इन रेशों को आपस में मिला करके पास पास सटाकर धुनाई अथवा कंघी करके खींच बटकर कताई द्वारा अविरल लंबाई के धागे बनाए जाते हैं। इनको हम कता हुआ धागा कहते हैं या स्पन यार्न कहते हैं।
यह कते हुए धागे से कई प्रकार के वस्त्र बनते हैं। इन्हें अन्य रेशों के साथ मिलाकर अनुकृति वाले वस्त्र, जिसको हम इमिटेशन फैब्रिक कहते हैं, बनाए जाते हैं, जिससे वस्त्रों में विभिन्नता और विविधता का गुण आ जाता है। और तीसरा जो है सबसे महत्वपूर्ण, परिष्कृति और परिसज्जाएं। अब आप ये देखिएगा कि रेयोन में विविधता विविधता लाने और इसे कई गुणों से परिपूरित करने के लिए इस पर कई प्रकार की परिसज्जाएं की जाती हैं, क्योंकि जब मशीन से धागा तैयार होकर के आता है और वस्त्र बनकर आता है तो इस लायक नहीं रहता है कि मार्केट में बिके और जनता उसे खरीद सके, उपभोक्ता उसको नहीं खरीदता है, इस लायक वो रहता ही नहीं है। इसलिए क्योंकि उसमें उसके सतह चिकने नहीं होते हैं, उस पर फुज्जियाँ निकली हुई रहती हैं या उसमें कई प्रकार की विकृतियाँ रहती हैं, सतह कहीं से पतला होता है, कहीं से चौड़ा होता है, लंबाई में कहीं से ज़्यादा होता है, कहीं से कम होता है, कई प्रकार की उसमें कमियाँ रहती हैं। तो इन कमियों को दूर करने के लिए परिष्कृतियाँ और परिसज्जाएँ की जाती हैं, जैसे सतह चिकना करना, इसके लिए कैलेंडरिंग क्रिया की जाती है, सजावट का प्रभाव उत्पन्न करने के लिए नक्काशी किया जाता है। इस प्रकार इस पर जल अवरोधक परिसज्जा, संकुचन हटाने की परिसज्जा, सलवट प्रतिरोधक परिसज्जा आदि कार्य किए जाते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगती हो तो आप ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आगामी वीडियो में मैं आपको रेयोन की विशेषताओं के बारे में चर्चा करूंगी। धन्यवाद, नमस्कार। अब इजाज़त दीजिए जाने की, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.